प्रयास करें कि ब्रह्म मुहूर्त में जगें। ब्रह्म मुहूर्त 3:30 बजे से प्रारंभ होता है और सूर्य की किरण न निकल पावे उसके पहले उठने का अभ्यास बनाओ। सूर्य की किरण न निकल पावे उसके पहले उठने का अभ्यास बनाओ। हाँ, विशेष परिस्थिति में आप रात्रि में कोई विशेष परिस्थिति आ गई, विलंब से सोए तो आप विलंब से जग रहे हैं, लेकिन ये नियम नहीं है। इसको नियम मत बनाना, क्योंकि अपवाद है ये तो। ये अपवाद है कि हम विलंब से सोए इसलिए विलंब से जग रहे हैं, लेकिन हम यही संकल्प ले लें, नियम बना लें कि विलंब से सोएंगे और विलंब से जगेंगे, नहीं नहीं नहीं। नियम नियम होता है, अपवाद अपवाद होता है। अपवाद नियम नहीं होता है और नियम अपवाद नहीं होता है। आज आश्चर्य होता है मुझे, अगर कोई 4 बजे जग जाए तो मोहल्ले के लोग कहते कोई बात है जरूर कोई। अरे भैया बात क्या है, 4 बजे जगने का, 5 बजे जगने का नियम है। बोलो भाई क्या बात है, फालतू की सोच, कोई बात है। अच्छा, और आप 9 बजे अगर सो के उठ रहे हैं, यार जिंदगी तो इसी की मस्त है ना, चिंता ना फिक्र। देखो क्या गजब की जिंदगी बारे भगवान, इसके भाग्य को ए, कितनी सराहना करें इसके भाग्य की। बोलो दुर्भाग्य को भाग्य बता रहा है और भाग्य को दुर्भाग्य और दुर्भाग्य को भाग्य, ये विडंबना है। इसलिए मैं कहता हूं आज जिंदगी के उत्तर यदि uttarkand से तुम लेना चाहते हो तो हम ये बताना चाहते हैं कि विषम और विशेष परिस्थिति में आप विलंब से सोएं और विलंब से जगें, लेकिन नियम ना बनाएं कि हम विलंब से ही सोएंगे और विलंब से ही जगेंगे। आपको ब्रह्म मुहूर्त में कोशिश करनी चाहिए, 5 बजे तक जग जाओ, 5:30 बजे तक जग जाओ, है। लेकिन सूर्य भगवान जगाते हैं और उसमें भी अब आदमी ने पर्दे डाल दिए कि जरा सा भी वो हुआ तो पर्दा, कि डिस्टर्ब मत करो, डिस्टर्ब मत करो। सूर्य भग-, पर्दा डालने का मतलब क्या है? बोलो भाई, हमको डिस्टर्ब मत करो। अरे राम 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 राम, कितनी हल्की सोच और कितनी विडंबनास्पद सोच है मानव की। बोलो भाई, आचार्य श्री राम शर्मा का एक बहुत बढ़िया कोटेशन है, बहुत बढ़िया बात उन्होंने कही, उनके कोटेशन बहुत अच्छे हैं। उन्होंने कहा अपना अपना करो सुधार तभी मिटेगा भ्रष्टाचार, हम बदलेंगे युग बदलेगा, हम सुधरेंगे युग सुधरेगा। बहुत बढ़िया बात उन्होंने कही है। तो मैं कहना ये चाहता हूं कि दिनचर्या और रात्रिचर्या ये दोनों आपकी संयमित हो जाएं।
किसी ने कहा कि ब्रह्म मुहूर्त में उठने से लाभ क्या है? तो डॉक्टर कहता है, वैद्य कहता है कि स्वास्थ्य लाभ। वैद्य क्या कहता है? स्वास्थ्य लाभ, निरोगी काया। ये बात बिल्कुल सत्य है, लेकिन केवल एक ही लाभ नहीं है कि निरोगी काया, स्वास्थ्य लाभ, केवल एक ही लाभ नहीं है। दूसरा क्या लाभ है? बोले इसका नाम है ब्रह्म मुहूर्त। बोलो, कोई भी काम तुम करते हो, शुभ काम तो मुहूर्त ही दिखवाते हो कि नहीं दिखवाते हो? क्यों? बेटा बेटी के विवाह में क्या दिखवाते हो? मुहूर्त है। कथा करवाते हो, क्या दिखवाते हो? मुहूर्त। कहीं यात्रा प्रारंभ करते हो, किसी सफलता के लिए आप जा रहे हो, उसमें भी आप पूछते हो कि कोई अच्छा मुहूर्त बताओ जिसमें हम यात्रा प्रारंभ करें, हमारा काम सफल हो जाए, वो मुहूर्त बताओ। हमेशा मुहूर्त। मकान का निर्माण कराते हो तो भूमि पूजन का भी मुहूर्त, उद्घाटन का भी मुहूर्त है, सबका मुहूर्त। नामकरण संस्कार, पैदा हुआ जीव, नामकरण संस्कार, उसमें भी मुहूर्त। अन्नप्राशन संस्कार मुहूर्त, यज्ञोपवीत संस्कार मुहूर्त, विवाह संस्कार मुहूर्त, सब में मुहूर्त ही मुहूर्त। क्यों भैया, है कि नहीं? अच्छा एक बात बताओ, ब्रह्म से मिलना चाहते हो कि नहीं? तो ब्रह्म से तभी मिल पाओगे जब मुहूर्त देखोगे उसका। तो ब्रह्म से मिलने वाला मुहूर्त है ब्रह्म मुहूर्त। बोलो है कि नहीं? बोलो ब्रह्म को प्राप्त करने वाला कौन सा मुहूर्त है? ब्रह्म मुहूर्त। और किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, हम बताए देते हैं कि साढ़े तीन बजे से ब्रह्म वेला शुरू हो जाती है। ब्रह्म मुहूर्त साढ़े तीन बजे से, अब चार बजे जग जाओ, साढ़े चार बजे जग जाओ, पांच बजे जग जाओ, सूर्य की किरण नहीं निकलनी चाहिए, उसके पहले आप जाग जाइए। ब्रह्म मुहूर्त में जागना बहुत आवश्यक है। ब्रह्म से अगर कोई मिलना चाहता है तो उसे ब्रह्म मुहूर्त में जागना पड़ेगा। बड़े बड़े संत महात्माओं को ब्रह्मानुभूति कब हुई है? क्योंकि ब्रह्म मुहूर्त में जागते थे। अभी आप चित्रकूट जाएं तो वहां महात्मा बहुत रहते हैं। यहाँ रामेश्वरम में तो हमको पुजारी पंडे ज्यादा दिखाई दिए, साधु संत तो कम दिखाई दिए। हमने जहां तक निरीक्षण किया है, क्योंकि हम तो सुबह प्रातः निकल जाते हैं, चार किलोमीटर जाना, साढ़े तीन जाना, साढ़े तीन आना, सात किलोमीटर लगभग मॉर्निंग वॉक करता हूं मैं। तो सुबह निकलता हूं तो ना जाते महात्मा दिखाई देता, ना आते मिलता हमको, और हम ही जाते दिखाई देते, हम ही आते।
समझ रहे? ये हमने अनुभव किया है। लगभग मुझे छह दिन हो गया है जाते जाते यहाँ। छह दिन, पहले दिन तो नहीं जा पाया था शायद मैं, क्योंकि आया ही था, तो छह दिन तो कंप्लीट हो गए, आज भी गया। लेकिन पंडे पुजारी तो मिले, तिलक लगाए हैं और पूजा पाठ करने के लिए आ रहे जा रहे, दर्शन के लिए जा रहे, लेकिन महात्मा ना तो सन्यासी परंपरा का महात्मा कोई दिखाई दिया, ना वैष्णव परंपरा का कोई महात्मा दिखाई दिया, ना रामानुजी परंपरा का कोई महात्मा दिखाई दिया। हाँ, पुजारी हर संप्रदाय के दिखाए। अभी रामानुजियों का मठ है, उसमें सुबह एक पुजारी पूजा कर रहा था, तो वो तो रामानुजी ही होगा, पुजारी है वो। लेकिन संत वेश हमको दिखाई कम दिया रामेश्वरम में। लेकिन चित्रकूट अयोध्या आप जाएं, वृंदावन जाएं, हरिद्वार जाएं, नैमिष जाएं, हरिद्वार जाइए, नैमिष जाइए, वृंदावन जाइए, चित्रकूट जाइए, अयोध्या जाइए, बोलो भाई, आपको संत बहुत दिखाई देंगे। मैं कहना ये चाहता हूं कि आप चित्रकूट का अनुभव विशेष रूप से मैं बता रहा हूं। मेरे यहां मैंने कहा नहीं, सौ से अधिक तो संत रहते हैं और लगभग पूरी संख्या दो सौ की है, लेकिन सौ से अधिक महात्मा ही रहते हैं। साढ़े तीन बजे राम राम की धुनी सुनाई देगी आपको, साढ़े तीन बजे, और कमंडल की छनकार खनकार और वो सब स्नान, सारी बातें, मंदाकिनी चले जा रहे, कोई संत आ रहे हैं, परिक्रमा कर रहे हैं, ये सब आपको दिखाई देगा वहां। चित्रकूट का अनुभव बता रहा हूं मैं आपको। क्यों? इसलिए कि ये सब ब्रह्म की तलाश में है। किसकी तलाश में है? धाम में रह रहे हैं, ब्रह्म की, मानी भगवान की तलाश में है। तो भगवान की तलाश है तो पहले जिस मुहूर्त में भगवान मिलता है उसको तो स्वीकार करें, तो वो है ब्रह्म मुहूर्त। एक और आपको उदाहरण दे दें। पहले लैंडलाइन की व्यवस्था थी, अब तो मोबाइल के जमाने में लैंडलाइन तो खत्म ही, कभी-कभी किसी-किसी के यहाँ होंगे लेकिन कम। पहले तो लैंडलाइन भी कम, किसी दो चार घरों में, पूरे शहर में का बहुत कम जगह पीसीओ ईसीओ खुल गए, जाने क्या क्या सिस्टम था। एक बार हमारे पास एक फोन आया, और वो लैंडलाइन सिस्टम था। मैं जहां जाता था वहां फोन करके ये बता देता था आश्रम में कि कोई बहुत आवश्यक फोन आए तो इस नंबर पर संपर्क हो सकता है। अब जहां हम ठहरे थे तो उसके यहाँ नहीं था फोन, बगल में फोन था और बगल के बगल में एक पीसीओ था। फोन आया कि स्वामी जी से अति आवश्यक बात करनी है। उस समय साढ़े ग्यारह बज रहा था, रात्रि में प्रवचन चल रहा था, पता नहीं क्यों विशेष रात्रि हो गई थी। वो पहला दिन था तो विलंब होते होते रात्रि हो गई, तो एक घंटे ही बोला, लेकिन साढ़े ग्यारह बज गया था। अब फोन आया तो जिसने रिसीव किया उसने कहा स्वामी जी तो मंच पर हैं। कहा मंच से जैसे ही उठ के आ जाएं तो आप मंच तक सूचना पहुंचा दीजिए, तो तत्काल बात करें, बहुत आवश्यक बात करनी है। भैया मैं क्या बताऊं आपको, बारह बज गया मंच पर, साढ़े बारह बजे गए तो उसका घर बंद हो गया जिसके यहाँ था फोन। कहे महाराज आगे पीसीओ है, चलो बात करा दें। पीसीओ पे बैठे, अब वो नंबर हमने डायल किया तो उसमें इस रूट की सभी लाइनें व्यस्त हैं, कृपया थोड़ी देर बाद डायल करें। तो दो चार बार ट्राई की, कंप्यूटर यही बोले। तो मैंने उसको ऑपरेटर से कहा, मैंने कहा एक बात बता तू, मेरा दिमाग खराब है कि तेरा फोन खराब है कि फोन नंबर खराब है, ये बता। बोले महाराज जी आपका दिमाग भी सही है, मेरा फोन भी सही है, आपका नंबर भी सही है, लेकिन बारह बजे के बाद लाइन व्यस्त हो ही जाती है। उस समय सिस्टम था, बारह बजे के बाद थोड़ा कम हो जाता था ना चार्ज, प्रारंभ में शुरू शुरू में चार्ज कम होता था, तो लोग बारह बजे के बाद जो है संसारी लोग संसार से संबंधित बातें घंटों करते थे, लाइन ही बिजी बनी रहती थी। हमने कहा एक बात बता, तेरी लाइन खाली कब होती है, क्लियर लाइन कब होती है बता। बोले महाराज जी तीन बजे के बाद कभी आ जाओ आप। तो हमने कहा पीसीओ खुला रहेगा? बोले चौबीस घंटे खुला रहता है, ये तो हाईवे पर हमारा पीसीओ है, चौबीस घंटे बंद नहीं, ड्यूटी हम लोग चेंज करते हैं, हम नहीं मिलेंगे आपको, लेकिन कोई हमारा व्यक्ति यहाँ मिलेगा, क्योंकि ड्यूटी चार चार घंटे की हम देते हैं, लेकिन तीन बजे के बाद लाइन क्लियर। हमने कहा ये बताओ गारंटी है? बोले निन्यानवे परसेंट गारंटी, निन्यानवे प्रतिशत गारंटी के लाइन क्लियर मिलेगी, एक परसेंट की बात नहीं कह सकता हूं। हमारी आदत ही है घूमने की सुबह, सत्य कह रहा हूं आपसे, अनुभव की बात। जैसे ही मैं सुबह मॉर्निंग वॉक करने के लिए निकला तो वो नंबर था ही मेरे पास, व्यक्ति चेंज हो गया था। मैंने कहा भैया रात को बहुत परेशान रहे, लेकिन ये नंबर जरा थोड़ा डायल करो। उसने यूं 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 किया और घंटी गई। मैंने कहा ये तो लाइन क्लियर हो गई। बोले तीन बजे के बाद तो क्लियर ही रहती है स्वामी जी। हमने कहा क्यों? बोले दुनिया सोती है उस समय, तो आप किससे बात कर रहे हैं? मैंने कहा ये तो ब्रह्म मुहूर्त है, मैं ब्रह्म ही से बात कर रहा हूं। <laughs> क्योंकि जब दुनिया सोती है तो दुनिया से कैसे बात होगी, लेकिन मेरे लिए तो वो जगता रहा, जिसको बात करनी थी वो कुछ विशेष परिस्थिति में फंसा था, जगता रहा। बात हो गई उससे, बात हो गई। मैंने अंदाज किया कि देखो 12 बजे के बाद लाइन व्यस्त हो जाती है, जगत संबंधी चर्चाएं प्रारंभ रहती हैं, लेकिन 12 बजे के बाद से लेके 2 बजे 2:30 बजे तक जब तक भी लाइन व्यस्त रहती होगी, लगता है कि लोग 2:30 बजे ही 3 बजे सोते हैं और इसके बाद वो 8 बजे 9 बजे 10 बजे जगते हैं। क्यों भाई, 2 4 5 घंटे ही बात तो। मैंने कहा ये तो सिस्टम जगत का फैल है। लेकिन अंदाज मुझे लग गया कि लाइन क्लियर हमको मिली 3:30 बजे। कै बजे? 3:30 बजे। तो जब टेलीफोन की लाइन 3:30 बजे क्लियर हो जाती है ब्रह्म मुहूर्त में, तो ब्रह्म से मिलने वाली लाइन भी ब्रह्म मुहूर्त में ही क्लियर होती है। इसलिए ब्रह्म से भी बात हो सकती है तो ब्रह्म मुहूर्त में ही हो सकती है, इसके आगे पीछे कोई मुहूर्त नहीं, केवल ब्रह्म मुहूर्त। यदि तुम लोग ब्रह्म से जुड़ना चाहते हो, ब्रह्म को प्राप्त करना चाहते हो, तो ब्रह्म मुहूर्त में जगने का अभ्यास बनाओ। कभी-कभी परिस्थिति आ जाए तो एक अलग बात है, उसमें छूट दे रहा हूं, लेकिन नियम मत बनाना कि हम लेट ही सोएंगे और लेट ही जगेंगे। नियम नहीं बनाना चाहिए।